एक कप चाय के साथ में अगर आपको गर्मा गर्म पकौड़े मिल जाए ना तो फिर कहना ही कि आप देख ही सकते कितने लाजवाब, कितने टेस्टी, मज़ेदार पकौड़े हमारे बन के तैयार हुए हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ ममता और आज मैं आपको बताऊंगी पकौड़े बनाना। एकदम झटपट रेसिपी है ये, एकदम मिनटों में बनने वाले पकौड़े हैं। तो चलिए देर किस बात की, बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक बर्तन ले लिया, उसमें मैं डाल दूँगी चार उबले हुए आलू। इनको पहले मैंने अच्छे से उबाल लिया था, अब थोड़ा सा मैंने इनको तोड़ भी लिया है। अब मैं डाल दूँगी इसमें ये बेसन। एक प्याज को मैंने बारीक काट लिया था, वो भी हम इसमें डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने दो मिर्च और हरा धनिया काट के रख लिया था, वो भी इसमें हम डाल देंगे। अब डाल दूँगी मैं इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक। और यहाँ पे मैंने डाल दिया इसमें एक बड़ा चम्मच ये धनिया पाउडर। और यहाँ पे डाल दिया मैंने ये साबुत जीरा इसमें। और थोड़ी सी डाल देंगे हम ये लाल मिर्च, क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च भी डाली थी। इन सब चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिला लेंगे। पहले बेसन में आलू को अच्छे से हम मिला लेंगे। अगर हमें लगेगा कि इसमें हमें पानी डालना है, हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे। एक साथ पानी हमें इसमें नहीं डालना है, नहीं तो हमारे पकौड़ों का जो बैटर है वो अच्छे से ज़्यादा गीला हो जाएगा, इतना अच्छा नहीं बनेगा। इसलिए थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेंगे। एकदम झटपट बनने वाले पकौड़े हैं, एकदम लाजवाब टेस्टी मज़ेदार बन के तैयार होंगे। तो आप ज़रूर ट्राई करें इन्हें। और जो ये थोड़े से मोटे मोटे आलू हैं, इसको हाथ से हम थोड़ा सा तोड़ लेंगे। अभी ये थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है हमें, तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डालूँगी। और ये हमारा पकौड़ों का बैटर बिल्कुल बनके तैयार है, एकदम लाजवाब पकौड़े बनेंगे इससे हमारे। यहाँ पे मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे अपने पकौड़े बनाएंगे, छोटे छोटे करके हमें ये पकौड़े बनाने हैं, ज़्यादा बड़े एक साथ में नहीं बनाएंगे। और एक बार तेल में जितने आ जाएंगे उतने ही उसमें डालेंगे। और जब एक तरफ से अच्छे से सिक जाएंगे तो अब हम इनको पलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे हम। और ये देखिए कितना बढ़िया कलर, कितना बढ़िया एकदम लग रहे हैं ना, मज़ेदार, एकदम लाजवाब हमारे पकौड़े बने हैं। ना तो हमने इसमें ज़्यादा मसाला मिलाया ना कुछ। तो अगर आपको मेरी बनी हुई रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूलें। और जो साइड में बेल आइकन होता है उसको ज़रूर क्लिक करें। इससे क्या होगा कि जो मेरी नई रेसिपी है, जो भी मैं वीडियो अपलोड करती हूँ, उसको आपका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो ये देखिए एकदम बढ़िया हमारे क्रिस्पी पकौड़े बन के तैयार हैं। तो आप ज़रूर ट्राई करें और आपने कैसे बनाए मुझे ज़रूर बताएं। और आप इंजॉय करें एक कप चाय के साथ, और इसके साथ में हरे धनिए की चटनी हो तो फिर मज़ा ही आ जाएगा। अब मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच. आप इंजॉय करें ये पकौड़े।